दोस्तों, स्वागत है आपका EXAMCLIX ऑनलाइन पोर्टल में। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है, हम लोग कर रहे हैं एसएससी के छियालीस सौ जीके क्वेश्चन की सीरीज, जिसका ये पार्ट फाइव है। और ये जो सारे क्वेश्चन हैं एसएससी के 2020 में जितने भी एग्जाम्स हुए थे उनमें पूछे थे टीसीएस ने, तो टीसीएस के सारे नए पैटर्न पर आधारित हैं, तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगे। तो इस वीडियो हम लोग करने वाले हैं 18 मार्च 2020 को सेकंड शिफ्ट में जो सीएचएसएल का पेपर हुआ था, और इसके अलावा जितने भी पेपर हैं जैसे कि C H S L, steno, J E, C P O, phasor और दिल्ली पुलिस, इनके पेपर्स को भी हम आगे आने वाले वीडियोज़ में कवर करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कौन सा पेपर कितनी शिफ्ट में हुआ और किसमें कितने जीके क्वेश्चन पूछे गए, तो सब यहाँ पर मैंने लिख दिया है। इस तरीके से टोटल आप छियालीस सौ क्वेश्चन कर लेंगे तो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए जो 2021 में होंगे उनके लिए बहुत ही ये फायदेमंद साबित होगा। इससे आपके क्वेश्चन तो कलेक्ट हो ही रहे हैं, साथ साथ हमें ये भी पता चल रहा है कि एग्जाम में किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, करंट अफेयर कहाँ से पूछा जाता है, हिस्ट्री, पॉलिटी और जो आपकी साइंस है वो उनसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं। तो ज़्यादा समय न गंवाते हुए हम लोग सीधे चलते हैं क्वेश्चन पे। और आपको अपनी तैयारी में मेरा छोटा सा सहयोग पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। चलते हैं अब हम लोग सीधे क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था आपसे, भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसमें शुरू की जा सकती है? मतलब आपसे पूछ रहा है कि राज्यसभा में शुरू की जा सकती है, लोकसभा में या किसी राज्य विधानसभा में। तो इसका आंसर होता है कि राष्ट्रपति की जो महाभियोग की प्रक्रिया है वो किसी राज्य विधानसभा में शुरू नहीं की जा सकती। फिर कहाँ शुरू की जाएगी? राज्यसभा या लोकसभा, किसी एक में शुरू की जाएगी। तो इसलिए चौथा वाला आंसर सही हो जाता है। बाकी ये दोनों ऑप्शन भी गलत हो जाते हैं, यहाँ लोकसभा में नहीं लिखा हुआ है, राज्यसभा में नहीं लिखा हुआ है। अब हम लोग थोड़ा सा ब्रीफ में देख लेते हैं इसकी प्रोसेस क्या है। तो राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है, इम्पीचमेंट, वो लगाया जाता है आर्टिकल 61 के तहत। बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में ये क्यों लगाया जाता है अच्छा महाभियोग, क्योंकि अगर ये अपनी शक्तियों का मनमाने ढंग से प्रयोग करने लगे या संविधान का अतिक्रमण करने लगे। तो अब देख लेते हैं इसकी प्रोसेस क्या है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आपको आसानी समझ में आ जाएगी। राष्ट्रपति की जो महाभियोग की प्रोसेस है उसकी शुरुआत संसद के किसी भी सदन में की जा सकती है, चाहे राज्यसभा हो या लोकसभा। बस उस सदन के एक चौथाई सदस्य ऐसा प्रस्ताव उस सदन में ले आए। लेकिन इस प्रस्ताव को लाने के चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को नोटिस देना पड़ता है कि हम आपके खिलाफ महाभियोग प्रस्ताव ला रहे हैं। फिर ये लोग प्रस्ताव ले आए किसी भी सदन में, लोकसभा या राज्यसभा में। बाकी सदस्यों को उन्होंने दिखाया ये प्रस्ताव, तो अब इस पर वोटिंग होती है उसी सदन में जिसमें लाया गया है। तो वोटिंग के समय अगर उस सदन के दो बटे तीन सदस्य इसको पारित कर दें, मतलब बहुमत से पारित कर दें, तब ये चला जाता है अगले सदन में। अगर ये लोकसभा से पास हुआ है तो राज्यसभा में जाएगा और राज्यसभा से पास हुआ है तो लोकसभा में जाएगा। तो नेक्स्ट जो भी सदन होगा उसका पीठासीन अधिकारी इसकी जांच करेगा कि कहीं ऐसे ही बेकार में तो राष्ट्रपति पर आरोप नहीं लगाया जा रहा है, कहीं इसने संविधान का अतिक्रमण किया है कि नहीं किया है। अगर ये आरोप सही पाया जाता है तो फिर राष्ट्रपति को उस सदन में बुलाया जाता है। अब राष्ट्रपति की मर्जी है वो खुद जाता है या अपने किसी प्रतिनिधि को भेज देता है।
फिर उस सदन में इस प्रस्ताव पर वोटिंग की जाती है, महाभियोग के प्रस्ताव पर। अगर उस सदन के भी दो बटे तीन सदस्यों ने इसको पारित कर दिया, मतलब बहुमत दे दिया, क्योंकि दो बटे तीन मतलब होता है सिक्सटी सिक्स परसेंट, जो कि एक स्पष्ट बहुमत है, तब यह महाभियोग की प्रक्रिया पूर्ण समझी जाती है और उसी दिन से जो राष्ट्रपति का पद है वो रिक्त समझा जाता है और छः महीने के अंदर नए चुनाव करवाए जाते हैं राष्ट्रपति के। नेक्स्ट पूछा गया था, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू की गति को किसमें मापा जाता है, जो सीपीयू साइकिल को दर्शाता है। तो देखिए टेराबाइट, हर्ट्स, गीगाबाइट, किलोबाइट, जो इनको तो हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं कि ये सारे मेमोरी के यूनिट होते हैं, जबकि जो हर्ट्स देख रहे हैं ना आप, इसी में सीपीयू की साइकिल को मापा जाता है, क्योंकि सीपीयू साइकिल से मतलब है frequency per second. Frequency per second किस में मापी जा सकती है? केवल हर्ट्स में मापी जा सकती है। आप अमेज़न या फ्लिपकार्ट पर कोई भी लैपटॉप सर्च कर लीजिए तो उसमें जब आप उसका स्पेसिफिकेशन देखेंगे तो आप पाएंगे कुछ ऐसी चीज़ें उसमें लिखी रहती हैं, जैसे कि उसमें लिखा रहता है प्रोसेसर कौन सी कंपनी का है, इंटेल का है। आपको मैंने बताया था इंटेल ने ही पहला प्रोसेसर बनाया था फोर थाउजेंड फोर, और अब तो ये काफ़ी आगे बढ़ गया है, इसमें कोर I three का प्रोसेसर लगा हुआ है। जैसे हमारे एंड्रॉयड फ़ोन में लगा रहता है ना स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर, जिससे हम लोग पबजी खेलते हैं, वैसे ही इसमें इंटेल कोर का I three version लगा हुआ है। और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोसेसर स्पीड और उसके आगे लिखा हुआ है वन पॉइंट टू गीगा हर्ट्ज। बस यही इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। और एक चीज़ और याद रखिए आप, प्रोसेसर स्पीड को ही क्लॉक स्पीड भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस गतिविधि को अर्थव्यवस्था के द्वितीयक क्षेत्र के एक भाग के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो देखिए सबसे पहले आपको छोटी सी चीज़ बता देता हूँ तीनों क्षेत्रों के बारे में। जो प्राथमिक क्षेत्र होते हैं उसको आप ऐसे याद रख लीजिए, जितना भी रॉ मटेरियल होता है, कच्चा माल, वो सब आता है प्राथमिक क्षेत्र में। जैसे कि कृषि हो गया, डेयरी हो गया, खदानें हो गई, जिनसे कच्ची धातु निकाली जाती है। उसके बाद कच्चे माल से तैयार उत्पाद और उत्पादों को तैयार करने में उपकरण जो प्रयोग होते हैं, वो सारे जो काम हैं वो आते हैं द्वितीय क्षेत्रों में। जैसे लोहा तो एक कच्चा उत्पाद है, खानों से निकाला जाता है, लेकिन उसी लोहे में जब कार्बन मिला के हम लोग स्टील बनाते हैं तो स्टील बनाने की जो फैक्ट्री आ जाती है वो आ जाती है द्वितीय क्षेत्र में। और जितने भी कृषि उपकरण वगैरह हैं वो सब भी सेकेंडरी क्षेत्र में आते हैं। कहने का मतलब ये है कि कच्चे माल से अगर कोई चीज़ बन रही है फिनिश्ड फॉर्म में तो वो सब आएगी द्वितीय क्षेत्र में। और तृतीय क्षेत्र में आती है सेवा, यानी कि बैंकिंग हो गया, मोबाइल फ़ोन की जो सेवा है वो भी सब तृतीय क्षेत्र में आती है। तो यहाँ पर द्वितीय क्षेत्र के बारे में पूछा जा रहा है, तो कानूनी परामर्श ये तो एक सेवा है, ये तृतीय क्षेत्र की है। चाय बागान, क्या चाय से कोई सेकंड प्रोडक्ट बन रहा है? नहीं बन रहा है। चाय की सीधी पत्तियां ही तोड़ी जा रही हैं चाय बागान में, तो ये प्राइमरी सेक्टर में आ जाएगा।
फार्म उपकरण विनिर्माण, ये आएगा आपका सेकेंडरी क्षेत्र में, क्योंकि फॉर्म में जो भी ट्रैक्टर थ्रेसर वगैरह का यूज होता है वो सब सेकेंडरी क्षेत्र में आता है। और बैंकिंग, ये भी आपका तृतीय क्षेत्र में आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है फार्म उपकरण विनिर्माण। नेक्स्ट पूछा गया था आपसे, जनवरी 2020 में किस देश ने अनजाने में यूक्रेनी बोइंग 737-800 यात्री विमान को मार गिराया था? तो जनवरी 2020 में ये घटना हो गई थी। इस घटना को समझने से पहले इसका बैकग्राउंड जानना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप इस घटना को नहीं समझ पाएंगे। तो बहुत ही हम ब्रीफ में देखेंगे, केवल दो मिनट का समय लूँगा मैं आपका। तो देखिए, एक था यूएस, यूएस के राष्ट्रपति हुआ करते थे डोनाल्ड ट्रंप, और एक था ईरान, उसके जो जनरल हुआ करते थे मिलिट्री चीफ, उनका नाम था जनरल कासिम सुलेमानी। और एक और था कौन? इराक। इराक और ईरान पास पास सटे हुए देश हैं। इराक में थी एक यूएस की एम्बेसी, हर देश में दूसरे देशों की एम्बेसी होती है। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब इसमें एक और चौथा कैरेक्टर भी है, कौन? मिलिटेंट्स। मिलिटेंट्स का मतलब होता है जो बंदूक लेके अपनी मांगों को सरकार से मांगते हैं। हम लोग भी अपनी मांगों को सरकार से मांगते हैं, जैसे कि अभी हाल में देखिए 25 फरवरी से सुबह 11 बजे से ट्विटर पर मोदी रोजगार दो कैंपेन चलाया जाएगा। लेकिन हम लोग ऐसा थोड़ी करेंगे बंदूक लेके पहुंच जाए हमें नौकरी दो रोजगार दो, हम तो केवल अपनी मांग को रखेंगे ना उसमें। लेकिन इराक में होता क्या है, लोग बंदूक लेके सरकार के पास आ जाते हैं, तो सरकार जो है इनको आतंकवादी घोषित कर देती है। जब आतंकवादी घोषित कर देती है तो यूएस कहता है अगर तुम आतंकवादी हो तो मानवता के दुश्मन हो, इसलिए हम मानवता के रक्षक हैं, इसलिए तुम हमारे भी दुश्मन हो। जबकि ये सब ढोंग है यूएसए का। यूएसए इराक पर कंट्रोल करना चाहता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं यहाँ पर तेल के कुएं बहुत ज़्यादा हैं। अगर यहाँ का तेल रिजर्व यूएसए ने अपने कब्जे में ले लिया तो उसको तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। तो यूएसए ने क्या किया, 27 दिसंबर 2019 की बात है कि इन मिलिटेंट्स पर एयर स्ट्राइक करवा दी, जिसमें कि अमेरिका का ही नागरिक मारा गया एक। और फिर से दो दिन बाद 29 दिसंबर को एक और एयर स्ट्राइक करवा दी, जिसमें कि बहुत सारे मिलिटेंट्स मारे गए, लगभग 25 से 30 मिलिटेंट्स। और साथ साथ इराक के सुरक्षा बलों के भी 50 से ज़्यादा लोग मारे गए और बहुत सारे लोग घायल हुए। तो इस बात पर गुस्सा होकर इन मिलिटेंट्स ने और इराक की जनता ने हमला कर दिया यूएस एम्बेसी के ऊपर। जब हमला कर दिया इकतीस दिसंबर 2019 को, तो अमेरिका ने क्या बोला कि अरे इन मिलिटेंट्स के पास इतना पैसा और इतना दिमाग कहाँ से आया? हो ना हो ईरान के जो जनरल कासिम सुलेमानी हैं वो इनको ट्रेनिंग और पैसा देते हैं, तभी ये लोग इतना उत्पात मचा रहे हैं, तो इन पर ब्लेम कर दिया। तो इस बात से ये भी गुस्से में आके आग बबूला हो गए। फिर दो से तीन दिन बाद तीन जनवरी 2020 को जब ये जनरल कासिम सुलेमानी ईरान के थे, जो वो इराक की यात्रा पर गए हुए थे, तो बगदाद एयरपोर्ट पर अमेरिका ने इन पर ड्रोन हमला करवा दिया। और 3 जनवरी 2020 को जनरल कासिम सुलेमानी अमेरिका के ड्रोन हमले में मारे जाते हैं। पूरी दुनिया में इस घटना की खबर आग की तरह फैल जाती है। तो मामला तो बहुत गर्म हो जाता है, इन दोनों देशों में तनातनी हो जाती है।
ईरान भी एकदम गुस्से में आके यूएस की इराक वाली एम्बेसी पे फिर से हमला कर देता है, लेकिन इसमें एक भी लोग मरते नहीं हैं। उसी बीच में बेचारा यूक्रेन का एक बोइंग प्लेन होता है, वो ईरान के हवाई अड्डे से उड़ान भरता है। तो ईरान वालों को ये खबर नहीं रहती कि यूक्रेन का है, वो लोग इसको अमेरिका का समझ लेते हैं, सोचते हैं कि अमेरिका वाले हमला करने आ रहे हैं। तो जैसे ही ये प्लेन उड़ता है, टेक ऑफ करता है, ईरान वाले इसको मिसाइल से मार के गिरा देते हैं, अनजाने में गिराते हैं मतलब। और इस विमान में एक सौ बासठ यात्री सवार होते हैं, सभी की मौत हो जाती है, क्रू मेंबर भी नहीं बचते हैं। जैसे ही मिसाइल मारी जाती है, टेक ऑफ होता है ये ये विमान आग का एक गोला बन जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ है अनजाने में मारा था, तो ये मारा था ईरान ने। आई होप आप, आपको सारी स्टोरी क्लियर हो गई होगी। मैंने आपका जो कीमती समय लिया उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? तो कौन सी नदी है वो? कृष्णा, सतलुज, रावी या ब्यास। तो इसको मैप से समझते हैं हम लोग। देखिए ये है भारत का मैप, इसमें जो नदियां हैं वो देख लीजिए यहाँ पर। इनमें से जो बड़ी वाली नदी है जो कश्मीर होते हुए पाकिस्तान में चली गई है वो है सिंधु नदी। और ये वाली जो बीच वाली नदी है उसका नाम है रावी नदी, ये निकलती है हिमाचल प्रदेश के चंबा से। और ये जो तीसरी वाली नदी है यहाँ से देख रहे हैं आप, ये है सतलज नदी, ये निकलती है तिब्बत से। और इसके अलावा आप ये देख रहे हैं बीच में एक छोटी सी नदी फंसी हुई है जो कि सतलुज में ही मिल जा रही है, ये है ब्यास नदी। ये पाकिस्तान में नहीं जाती है, भारत में ही मिल जाती है पंजाब के पास। और इसके अलावा जो चौथा ऑप्शन में दिया है कृष्णा नदी, कृष्णा नदी निकलती है पश्चिमी घाट से, महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से, और कहाँ तक जाती है? तेलंगाना, कर्नाटक होते हुए ये आंध्र प्रदेश में बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। जबकि ये वाली सारी नदियाँ, इसमें और भी नदियाँ होती हैं जैसे कि चिनाव, झेलम, रावी, ब्यास, ये सारी नदियाँ मिलकर सिंधु नदी में मिल जाती हैं और ये बाद में अरब सागर में गिर जाती हैं। तो ये वाली नदी है जो वो है कृष्णा नदी, ये गिरती है बंगाल की खाड़ी में। क्वेश्चन में आपसे यही पूछा जा रहा है कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? कृष्णा नदी है जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट था कौन सा सूक्ष्म जीव साधारण सर्दी जुकाम व इन्फ्लुएंजा या फ्लू के लिए उत्तरदायी है? तो ये होता है विषाणु के कारण होता है, जिसके कारण हमें सर्दी जुकाम हो जाती है। और जो आपका कोरोना वायरस है वो भी एक तरीके का फ्लू ही तो फैलाता है, हमारे रेस्पिरेशन सिस्टम को ख़राब कर देता है, जिससे इंसान की मृत्यु हो जाती है, वो सांस नहीं ले पाता है। और भी देखते हैं हम लोग जीवाणु से कौन सा रोग होता है। इसका एक एग्जाम्पल है जो टीबी है, ट्यूबरकुलोसिस, वो जीवाणु से होता है। प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ से काला हजार होता है, कल के वीडियो में हम लोग देखा था। कवक से जो रोग होता है उसका नाम है दाद और खुजली। नेक्स्ट है जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में जब ब्रिटिश संसद द्वारा भारत के लिए स्वतंत्रता विधेयक पारित किया गया था, उस समय ब्रिटेन यूके के प्रधानमंत्री कौन थे? एकदम कैश क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है। उस समय यूके के प्रधानमंत्री थे क्लीमेंट एटली। और भी देखते हैं रैमसे मैकडोनाल्ड, इनसे क्या क्वेश्चन आता है? इनसे एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन आता है कि रैमसे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक पंचाट जारी किया था, कम्युनल अवार्ड। ये क्या था? इसके तहत भारत में दलितों एवं अल्पसंख्यकों का अलग-अलग चुनाव किया जाना निर्धारित किया गया था। मतलब भारत को एक तरीके से फूट डालो और राज करो वाली राजनीति थी ये।
ये सांप्रदायिक पांचाट दिया गया था 1932 में। और नेविल चैम्बरलेन, ये भी यूके के प्रधानमंत्री थे, लेकिन इनसे क्वेश्चन आता नहीं है। विंस्टन चर्चिल, ये भी यूके के प्रधानमंत्री थे। इनसे एक क्वेश्चन आप याद रख लीजिए कि विंस्टन चर्चिल ने गांधी जी को अर्धनग्न फकीर कहा था। कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किसने महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा, तो आप आंसर लगाएंगे विंस्टन चर्चिल ने। नेक्स्ट पूछा था, अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन आईएसएसएफ की समग्र रैंकिंग के अनुसार 2019 की समाप्ति तक विश्व में शीर्ष शूटिंग राष्ट्र की जगह पर कौन सा देश है? तो ये अपना ही देश भारत है। आईएसएसएफ का फुल फॉर्म होता है international shooting sport federation. Shooting का मतलब आप समझ रहे हैं, जो भी पिस्टल और राइफल से शूटिंग की जाती है, जैसे कि 50 मीटर की एक होती है, एक 10 मीटर की पिस्टल शूटिंग होती है। आपने दो खिलाड़ियों का नाम जरूर सुना होगा, मनु भाकर और सौरभ चौधरी। इन्होंने 10 मीटर के एयर पिस्टल में मिक्स टीम टाइटल जीता था आईएसएसएफ वर्ल्ड कप, जो म्यूनिख में हुआ था। वैसे ये वर्ल्ड कप साल भर चलते रहते हैं, कभी म्यूनिख में होता है, कभी रियो डे जनेरियो में होता है, कभी नई दिल्ली में होता है। तो साल भर ये चलते रहते हैं कहीं ना कहीं विश्व में, इसलिए साल के अंत में इनकी मेडल टैली को देखा जाता है। तो साल के अंत में ये मेडल टैली है 2019 तक अपडेटेड है। इसमें जो इंडिया था अपना, वो पहले स्थान पर था। नेक्स्ट पूछा था आपसे, जनवरी 2020 में बेंगलुरु में आयोजित 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का मुख्य विषय क्या था? इस क्वेश्चन से ये पता चल रहा है कि ये जनवरी 2020 में बेंगलुरु में आयोजित हुई थी, लेकिन इसका विषय जो था वो था विज्ञान और प्रौद्योगिकी ग्रामीण विकास के साथ। अब उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि अब ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि 108वीं कहाँ पर होगी। 108वीं जो साइंस कांग्रेस है वो होगी 2022 में, 2021 में होनी थी, लेकिन पोस्टपोन होके एक साल आगे बढ़ा दी गई। अभी होगी जनवरी 2022 में, और कहाँ पर होगी? पुणे में होगी। आप इस यूनिवर्सिटी का नाम ना भी याद रखें तो चल जाएगा। इसकी जो थीम है वो क्या है? Sustainable development with women empowerment. इसको आप जरूर याद रखें, क्योंकि थीम ही पूछी गई है पिछले क्वेश्चन में, तो इसके ज़्यादा चांसेस हैं कि थीम आपसे पूछी जाएगी। The Indian science congress association की जो स्थापना हुई थी वो 1914 में हुई थी कोलकाता में। नेक्स्ट पूछा था आपसे, 2019 का नोबेल शांति पुरस्कार इथियोपिया के प्रधानमंत्री अबी अहमद अली को विशेष रूप से किसके साथ, यहाँ पर ब्लैंक था, फिल इन द ब्लैंक भरना था, किसके साथ सीमा विवाद को सुलझाने के लिए उनके प्रयासों के लिए दिया गया है? तो इस क्वेश्चन को हम लोग कर चुके हैं। ये देश है इरिट्रिया, इसके साथ उन्होंने सीमा विवाद सुलझाया था, इसके लिए 2019 का इनको नोबेल शांति मिला था। लेकिन 2020 का किसको मिला है? 2020 को मिला था डब्ल्यूएफपी को। डब्ल्यूएफपी का जो हेडक्वार्टर है वो रोम में है इटली के। ये पूरी दुनिया में उन लोगों को खाना उपलब्ध करवाती है जो भूखे हैं, जिनके पास अपना खाने के लिए खाना भी नहीं है। तो इसको आप याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट है, किस राज्य में फोडोंग बौद्ध मठ स्थित है? तो फोडोंग जो बौद्ध मठ स्थित है वो है सिक्किम में। सिक्किम में एक और बहुत ही फेमस बौद्ध मठ है जिससे एग्जाम में क्वेश्चन बार बार आता है, कौन सा? रूमटेक मठ। और जो अरुणाचल प्रदेश में एक बौद्ध मठ है तवांग मठ। ये जो तवांग मठ है ये भारत का सबसे बड़ा मठ है।
और एशिया का सेकेंड नंबर का है। अब क्वेश्चन आता है, अगर ये भारत का सबसे बड़ा और एशिया का सेकेंड नंबर का है तो एशिया का पहले नंबर का, यानी कि एशिया कह लीजिए विश्व कह लीजिए, क्योंकि एशिया के अलावा तो बौद्ध मठ फिर आपको बहुत ही कम मिलेंगे बाकी दुनिया में। तो दुनिया का सबसे बड़ा बौद्ध मठ फिर कौन सा है? वो है पोटाला पैलेस, जो कि लिहासा तिब्बत में पड़ता है। और भी ये प्लेस देख लीजिए आप, बिहार और उत्तर प्रदेश का तो कहना ही क्या, बुद्ध का अधिकतर जीवन यहीं पर बीता। बिहार में जैसे एक बोध गया स्थान है, वहाँ पर उनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। और उत्तर प्रदेश में सारनाथ, जहाँ पर उन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था ज्ञान प्राप्त होने के बाद। और कुशीनगर, जहाँ पर उन्हें महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था, अर्थात उनकी मृत्यु हुई थी। अब ये सारी कहानी तो उनकी हो गई, लेकिन ये तो हमने बताया नहीं कि उनका जन्म कहाँ पर हुआ था। तो उनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में, लेकिन ये भारत में नहीं है। ये कहाँ पर है आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि लुम्बिनी कहाँ पर स्थित है, जहाँ भगवान बुद्ध का जन्म माना जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने आईसीसी का ODI one day innings cricketer of the year 2019 पुरस्कार जीता? तो 2019 का यहाँ पर पूछा जा रहा है। पिछले वीडियो हम लोग 2018 का देख ही चुके हैं, तो 2019 का इन्होंने जीता था रोहित शर्मा ने। और एक चीज़ और मैं बताता हूँ, 2018 के जो तीनों अवार्ड थे कौन कौन से होते हैं? ICC ODI player of the year, ICC test player of the year, ICC cricketer of the year. और हमने देखा था ICC cricketer of the year को ही सर गॉरफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी कहते हैं। तो 2018 के तीनों अवार्ड थे वो विराट कोहली को मिले थे। अगली सेट का जब हम पेपर करेंगे तो आपको ये क्वेश्चन रखा हुआ मिलेगा सेम टू सेम। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में सबसे पुरानी है? तो कौन सी सबसे पुरानी है? पूर्वी घाट, अरावली की पहाड़ियाँ, हिमालय या पश्चिमी घाट? तो अरावली की जो पहाड़ियाँ हैं वो सबसे पुरानी हैं, बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। ये लगभग 250 मिलियन वर्ष पुरानी है। और हिमालय जो है वो सबसे नया पर्वत है, सबसे नवीन बलद पर्वत है, न्यू फोल्डेड माउंटेन। जब हिमालय नहीं था तो यहाँ पर टेथिस सागर हुआ करता था। नेक्स्ट है, भूकंप तरंगों को जिस उपकरण द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर क्वेश्चन में आपको बहुत ही ध्यान देने लायक है, क्योंकि ऑप्शन में दिया गया है आपका भूकंप सूचक यंत्र सीस्मोग्राफ, और दूसरा दिया गया है रिक्टर पैमाना, तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। इसका जो राइट आंसर है वो है भूकंप सूचक यंत्र, क्योंकि यंत्र के बारे में पूछा गया है ना। जबकि किस पैमाने पर मापा जाता है भूकंप, तो आप बताते रिक्टर पैमाने पर मापा जाता है। तो रिक्टर पैमाना 9 खानों में बटा होता है, 1 से लेकर 9 तक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे टाइम मैगजीन द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर 2019 चुना गया? तो टाइम जो पत्रिका है वो हर साल एक व्यक्ति को पर्सन ऑफ द ईयर बनाती है जिसने बहुत ही अच्छा काम किया हो या जो चर्चा में रहा हो। तो 2019 की तो थी ग्रेटा थनबर्ग, जो स्वीडन की एक पर्यावरण कार्यकर्ता हैं, बहुत ही छोटी उम्र की हैं ये। और अभी हाल में ना आपने देखा होगा कंट्रोवर्सी हो गई थी एक, ग्रेटा थनबर्ग ने बिना कुछ सोचे समझे किसानों के, किसानों का जो आंदोलन चल रहा है उस पर एक ट्वीट कर दिया था। बाद में उन्होंने अपने ट्वीट को हटा भी लिया। तो ये तो एक बहुत ही गलत बात है वैसे भी, क्योंकि आप बिना भारत को अच्छे से जाने समझे इसके बारे में कैसे ट्वीट कर सकती हैं। फिलहाल अब हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि पर्सन ऑफ द ईयर जो टाइम्स का है 2020 का किसको बनाया गया है। तो 2020 के दो व्यक्ति हैं, अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति जो अभी हाल ही में निर्वाचित हुए हैं, इन्होंने अपनी शपथ भी ले ली है पद की, ये हैं जो बाइडन और अमेरिका की महिला उपराष्ट्रपति जो पहली हैं, भारतीय मूल की हैं, ये कमला हैरिस। इन दोनों को संयुक्त रूप से मिला है Times person of the year 2020। Next पूछा था, दुमहल लोक नृत्य किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से जुड़ा हुआ है? दुमहल नृत्य जुड़ा हुआ है जम्मू एंड कश्मीर से। और भी देखते हैं हम लोग, जम्मू एंड कश्मीर से एक और नृत्य बार बार एग्जाम में परेशान करता है, क्या है वो? राउफ। वैसे तो बहुत सारे हैं, आपको सारे राज्यों के सारे लोक नृत्य पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में बार बार इनसे क्वेश्चन आ रहा है। फिर भी एक एक देखते हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है जो। अरुणाचल प्रदेश का है lions and peacock dance. Pig festival मनाया जाता है निकोबार में। और हरियाणा का लोक नृत्य है घूमर। घूमर राजस्थान का भी लोक नृत्य है। नेक्स्ट पूछा था, निम्नलिखित में से किस देश ने जनवरी 2020 में inaugural ATP cup tennis tournament जीता था? देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इनऑग्रल। इनऑग्रल का मतलब होता है जो पहली बार जिसकी घोषणा हो रही हो या पहली बार जिसका उद्घाटन हो रहा हो। तो इससे तो पता चल रहा है कि जनवरी 2020 में ये जो एटीपी कप है वो पहली बार आयोजित किए गए थे। ये टेनिस का टूर्नामेंट होता है, तो इसको जीता था सर्बिया ने। टेनिस का मतलब समझ रहे हैं आप, आपने नाम सुना होगा नोवाक जोकोविच का जो सर्बिया के हैं। राफेल नडाल का भी आपने नाम सुना होगा जो स्पेन के हैं, बहुत ही फेमस खिलाड़ी हैं। अगर आपने इनका नाम नहीं सुना तो आपने सानिया मिर्जा का नाम तो ज़रूर सुना होगा, वही खेलती हैं टेनिस। वो भारत के लिए टेनिस की एक बेहतरीन खिलाड़ी रहीं। हालांकि 2010 में उनने जब एक पाकिस्तानी से शादी कर ली तो उनकी लोकप्रियता काफ़ी कम हो गई। तो एटीपी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स। अब ये तो हो गया पहला वाला। दूसरा वाला जो एटीपी हुआ है वो अभी हाल ही में हुआ है, 2 फरवरी से लेके 7 फरवरी तक 2021 में। कहाँ खेला गया? ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट क्या है कि इसको रूस ने जीता है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पूछा था निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है जो डिस्प्ले स्क्रीन पर ऑब्जेक्ट्स का चयन करने के लिए प्रकाश संवेदी डिटेक्टर, लाइट सेंसिटिव डिटेक्टर का उपयोग करता है। तो इससे ये तो पता चल रहा है कि ये इनपुट डिवाइस है और प्रकाश संवेदी डिटेक्टर है। तो कौन सा हो सकता है ये? ये है आपका लाइट पेन। लाइट पेन आपने देखा होगा, जो टीचर्स ऑनलाइन क्लास लेते हैं डिजिटल बोर्ड पे तो अपने हाथ में एक पेन पकड़े रहते हैं, वो कॉपी पे तो नहीं चलता, केवल उसी डिजिटल बोर्ड पे चलता है। तो वही होता है प्रकाश संवेदी डिटेक्टर। उससे वो जो भी लिखते हैं वो लिखता जाता है, जिस भी ऑब्जेक्ट या इमेज को सिलेक्ट करके बड़ा करते हैं वो हो जाता है। तो वो एक इनपुट डिवाइस होता है।
और ये कौन कौन सी डिवाइस है इनको भी देख लेते हैं। मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ये भी एक इनपुट डिवाइस है। ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन, ये भी इनपुट डिवाइस है। और बार कोड रीडर, ये भी इनपुट डिवाइस है। अगर आपको इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस को बेहतरीन तरीके से समझना है कि आपका एक भी भविष्य में कोई क्वेश्चन गलत ना हो, तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने बहुत ही बढ़िया तरीके से सारी इनपुट और आउटपुट डिवाइस को कवर किया है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए, आपका एग्जाम में से एक नंबर तो पक्का हो ही जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य के प्रतिनिधि लोकसभा में सबसे अधिक हैं? रिपीटेड क्वेश्चन है। किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा ही नहीं, सभी में जितनी भी चीज़ें होती हैं, चाहे वो लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, विधान परिषद, यही चार तो अंग हो सकते हैं। ये दोनों केंद्र के स्तर पे और ये दोनों राज्य के स्तर पे। सब में आगे है उत्तर प्रदेश। लोकसभा में उत्तर प्रदेश की 80 सीटें, राज्यसभा में 31 सीटें, विधानसभा में 403 और विधान परिषद भी उत्तर प्रदेश में, तो यहाँ पर 100 सीटें हैं और जनसंख्या में भी सबसे आगे है। जनसंख्या के अनुपात में ही सीटों का बंटवारा होता है, तो इसलिए उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट पूछा था, सांभर झील के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एक एक करके हम सबको पढ़ते हैं। पहला है इसमें यह भारत की सबसे ऊंची झील है। नहीं, ये भारत की सबसे ऊंची झील नहीं है, क्योंकि भारत की सबसे ऊंची झील है गुरुडोंगमार झील, जो कि सिक्किम में है। दूसरा पढ़ते हैं, यह भारत की सबसे बड़ी अंतःस्थलीय खारे पानी की झील है। तो ये सही है, ये भारत की सबसे बड़ी इनलैंड साल्ट लेक है, यानी कि खारे पानी की झील। तो ये वाला ऑप्शन हमारा सही है। तीसरा देखते हैं, यह अरब सागर में गिरती है। अरब सागर में नहीं गिरती, अगर अरब सागर में गिरती होती तब तो ये फिर झील किस काम की, ये तो नदी होनी चाहिए थी फिर, तो ये वाला भी गलत हो जाता है। नेक्स्ट है, इसका निर्माण धूमकेतु के अतिवेग संघट हाइपर वेलोसिटी प्रभाव के कारण हुआ है, नहीं हुआ है। लेकिन एक ऐसी झील है भारत में जिसका निर्माण इसी इफेक्ट के कारण हुआ था। कौन सी झील है वो? लोनार झील महाराष्ट्र में। इसको लोनार क्रेटर भी कहा जाता है। कहा जाता है कि इसका जो निर्माण है वो पृथ्वी पर उल्का गिरने की वजह से हुआ था। नेक्स्ट पूछा था, अक्टूबर 2019 में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के महानिदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो किसे भी नियुक्त किया गया हो, अब तो बदल गया, तो हमारे ऑप्शन किसी काम के नहीं है। वर्तमान में जो इसके महानिदेशक हैं वो हैं सुरजीत सिंह देसवाल। एनएसजी जो है उसका फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स, और एनएसजी किसके अंडर में काम करती है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर में काम करती है। बार बार आंतरिक सुरक्षा के लिए आर्मी को बुलाना पड़ रहा था। उन्नीस सौ चौरासी के बाद से इसके गठन की घोषणा कर दी गई, क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी में बहुत सारी घटनाएं हुई थी, जैसे कि इंदिरा गांधी की हत्या, ऑपरेशन ब्लू स्टार जिसमें जनरल सिंह भिंडरावाला था जो उसने स्वर्ण मंदिर पर कब्जा कर लिया था, एकदम आतंक मचा के रख दिया था भारत में, तो आर्मी को उसमें आना पड़ा था। तो उसके बाद से ऐसी ज़रूरतें महसूस की गई कि आर्मी को हम बार बार परेशान ना करके मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के तहत ही एक ऐसी कमेटी बना दें, ऐसी फोर्स बना दें जो देश के अंदर आतंकवाद से निपट सके। तो एनएसजी का गठन किया गया था 1986 में। एनएसजी का जो आदर्श वाक्य है वो होता है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। एनएसजी के जो कमांडो होते हैं वो हाईली ट्रेंड कमांडो होते हैं, हमेशा ब्लैक कपड़ों में रहते हैं, इसलिए इनको ब्लैक कैट भी कहा जाता है। इनको ऐसी ट्रेनिंग दी जाती है कि ये झाड़ियों में छुप के बैठ सकते हैं, कोई पता नहीं लगा पाएगा कि कहाँ बैठे हैं ये, और ये पानी में भी अंदर डूब के चल सकते हैं। बहुत ही घातक ट्रेनिंग दी जाती है इनको। और इन कमांडोज ने ही जो मुंबई में हमला हुआ था आतंकी 26/11/2008 को, इन कमांडोज ने ही विफल किया था। यहाँ पर देख लीजिए एनएसजी के ये कमांडो हैं, प्लेन से उतर रहे हैं, रात का समय है। और इन कमांडोज ने अभी हाल में 72वें गणतंत्र दिवस पर अपनी रैली भी निकाली थी। देखिए इनकी ये परेड है। नेक्स्ट पूछा था तेलंगाना किस वर्ष में भारत का 29वां राज्य बना? बहुत सिंपल है, 2014 में बना था, आंध्र प्रदेश से अलग होके। निम्नलिखित में से कौन सी फसल खरीफ की फसल का उदाहरण है? कौन सी फसल है? गेहूं, चना, मटर तो रबी की फसल है, कपास जो है वो खरीफ की फसल है। यहाँ पर मैं आपको तीनों बता दे रहा हूँ, तीनों ही आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर। अब आज याद करिए, कल याद करिए, परसों आपको याद करना ही पड़ेगा। तो रबी की जो फसलें हैं वो हैं गेहूं, चना, जौ, मटर, सरसों और आलू। खरीफ की जो फसल है ज्वार, बाजरा, चावल, मक्का, मूंगफली, तिलहन और कपास। और जायद की जो फसल है उसमें सारी सब्जियां आती हैं, खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूज और हरी सब्जियां। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वित्तीय संस्थान का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में किया गया था? आरबीआई का किया गया था। आरबीआई की स्थापना कब की गई थी? 1935 में की गई थी। कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है किस एक्ट के तहत की गई थी। ये एक्ट था आरबीआई एक्ट 1934 और इसकी स्थापना कोलकाता में की गई थी, लेकिन बाद में इसका हेडक्वार्टर मुंबई में बना दिया गया। नेक्स्ट था आईसीसी ओडीआई क्रिकेट विश्व कप 2019 के सेमीफाइनल में भारत को किसने हराया था? सबको पता है किसने हराया था, न्यूजीलैंड ने हराया था। आपको याद होगा धोनी के आउट होने पर किस तरीके से उनके आंखों से आंसू आ गए थे, और उनकी आंखों के आंसू आने के साथ साथ पूरी दुनिया के जो क्रिकेट लवर्स थे उनकी आंखों से भी आंसू आ गए थे, चाहे वो भारत के हों या किसी भी देश के। तो फ्रेंड इस तरीके से देखा हमने इस सेट के 25 क्वेश्चन को। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिए और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।